क्या ICC की तरफ से कुछ ऐसे नए RULES आने वाले हैं जिसके वजह से cricket will change forever? जी हाँ गाइस, अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट बताया जा रहा है कि ICC के जो cricket कमेटी है वो बहुत सारे न्यू सजेशंस लाए हैं जिसके वजह से test cricket and ODI cricket promote हो। फर्स्ट सजेशन Test Cricket को लेकर उनके तरफ से ये आया कि डब्ल्यूटीसी साइकिल में जब दो टीम्स के बीच में सीरीज चलता है तो मिनिमम वो थ्री मैचेस का सीरीज होना चाहिए, एक या दो मैचेस का नहीं, क्योंकि कॉम्पिटिटिव ज्यादा रहता है जब थ्री मैचेस का सीरीज होता है। सेकेंडली Test Cricket को लेकर यह सजेशन आया कि ज्यादा डे नाइट मैचेस होना चाहिए, that is pink ball matches. ऐसा इसलिए क्योंकि इससे Test Cricket प्रमोट होगा एंड ज्यादा लोग इसको देखने आएंगे स्टेडियम्स में, क्योंकि सब कॉन्टिनेंटल एरियाज में जैसे कि इंडिया में डे टाइम में बहुत ज्यादा धूप रहता है तो ज्यादा लोग नहीं प्रेफर करते हैं। And third suggestion ODI cricket को लेकर उन्होंने कहा कि टू न्यू बॉल्स जो यूज किया जाता है ODI cricket में वो खाली फर्स्ट 25 ओवर्स के लिए यूज किया जाए, उसके बाद खाली एक सिंगल बॉल यूज होना चाहिए। ऐसा इसलिए ताकि बॉलर्स को थोड़ा सा ज्यादा सपोर्ट मिले, जब बॉल थोड़ा सा ओल्ड हो जाता है तब लास्ट टेन ओवर्स में बॉल थोड़ा रिवर्स स्विंग करने लगता है, तो it will help the bowlers. So yeah guys, ये थे सारे न्यू सजेशंस जो कि cricket में इंप्लीमेंट हो सकता है जल्दी। आपका क्या ओपिनियन है, क्या ये तीन चेंजेस को लेकर आप अग्री करते हो? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना।